पहला प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के किसी व्यक्ति के अधिकार को संरक्षण देता है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 25 या फिर अनुच्छेद 29। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अनुच्छेद 21। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन संविधान सभा की प्रारूपण समिति का सदस्य नहीं था? तो हमारे पास ऑप्शन ए है N G Ayyangar, option B है K M Munshi, option C है बी एन राव और ऑप्शन डी है मोहम्मद सादुल्ला। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन सी यानी कि बी एन राव संविधान सभा की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे। अगला प्रश्न है, चौतालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर एक विधिक अधिकार बनाया गया? तो हमारे पास ऑप्शन ए है समानता का अधिकार, ऑप्शन बी है स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन सी है संपत्ति का अधिकार, ऑप्शन डी है शिक्षा का अधिकार। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि संपत्ति के अधिकार को चौतालीसवें संवैधानिक संशोधन 1978 के तहत मौलिक कर्तव्य मौलिक कर्तव्य से हटाकर इसे विधिक अधिकार बना दिया गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में भारत का संविधान अस्पृश्यता और किसी भी रूप में इसके व्यवहार को समाप्त करता है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 19 या फिर अनुच्छेद 15। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि अनुच्छेद 17। अगला प्रश्न है, संविधान के अनुच्छेद 25 के अनुसार धर्म स्वतंत्रता का अधिकार किसके अधीन नहीं है? हमारे पास पहला ऑप्शन है सार्वजनिक व्यवस्था, ऑप्शन बी है स्वास्थ्य, ऑप्शन सी है सदाचार और ऑप्शन डी है मानवतावाद। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मानवतावाद के अधीन नहीं है। अगला प्रश्न है, संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संशोधन द्वारा जोड़े गए? हमारे पास ऑप्शन है चालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संशोधन, चौतालीसवां संशोधन या फिर पैंतालीसवां संशोधन। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर बी बयालीसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, जो कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु निर्वाचक गण में सम्मिलित नहीं है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, ऑप्शन बी है राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, ऑप्शन सी है राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और ऑप्शन डी है राज्य की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर डी राज्य की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु निर्वाचन गण में सम्मिलित नहीं होते हैं। अगला प्रश्न रहेगा, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व की सूचना आवश्यक है? तो ऑप्शन ए है सात दिन, ऑप्शन बी है चौदह दिन, ऑप्शन सी है इक्कीस दिन, ऑप्शन डी है तीस दिन। तो इसका सही उत्तर रहेगा चौदह दिन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और उपराष्ट्रपति भी ना हो तो निम्न में से कौन कार्यवाहक राष्ट्रपति होगा? तो हमारे पास ऑप्शन ए है राज्यसभा का उपसभापति, ऑप्शन बी है भारत का महान्यायवादी, ऑप्शन सी है लोकसभा का अध्यक्ष, ऑप्शन डी है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश जो कि कार्यवाहक राष्ट्रपति होता है। अगला प्रश्न है, भारत की संसद किसके, किससे मिलकर बनी होती है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है केवल लोकसभा और राज्यसभा, ऑप्शन बी है लोकसभा, राज्यसभा और योजना आयोग, ऑप्शन सी है भारत का राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, और ऑप्शन डी है कैबिनेट सचिवालय, लोकसभा और राज्यसभा। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भारत की जो संसद है वो भारत के राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनी होती है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके देते हैं? तो हमारे पास ऑप्शन ए है लोकसभा स्पीकर, ऑप्शन बी है प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी है उपराष्ट्रपति और ऑप्शन डी है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र संबोधित कर देते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचित निर्वाचन में उठे संदेहों और विवादों के मामले में जांच और निर्णय निम्नलिखित में किस संवैधानिक प्राधिकरण द्वारा किए जाते हैं? तो हमारे पास ऑप्शन ए भारत का उच्चतम न्यायालय, भारत का निर्वाचन आयोग, ऑप्शन सी है संसदीय समिति या फिर ऑप्शन डी है दिल्ली उच्च न्यायालय। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारत का उच्चतम न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो हमारे पास ऑप्शन ए है जी we Mavalankar, option B है बी वी गिरी, ऑप्शन सी है बी डी जती और ऑप्शन डी है हुकम सिंह। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जी वी मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है राज्यसभा का सभापति, ऑप्शन बी है राज्य का वरिष्ठतम सदस्य, ऑप्शन सी है लोकसभा का अध्यक्ष, ऑप्शन डी है भारत का राष्ट्रपति। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लोकसभा का अध्यक्ष जो है भारतीय भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करता है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा द्वारा संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत पारित संकल्प जिसके द्वारा संसद को राज्य सूची के विषय पर राष्ट्रीय हित के में विधि निर्माता निर्मित करने का अधिकार दिया गया हो, प्रवृत्त रहेगा।
तो हमारे पास पहला ऑप्शन है छः माह से अधिक नहीं, दो वर्ष से अधिक नहीं, या फिर एक वर्ष से अधिक नहीं, या फिर असीमित काल तक। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक वर्ष से अधिक नहीं। अगला प्रश्न है, लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होता है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है कुल सदस्य संख्या का एक बटा छः, या फिर कुल सदस्य संख्या का एक बटा पाँच, या फिर कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस, या फिर कुल सदस्य संख्या का एक बटा आठ। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस। अगला प्रश्न है, राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदायों के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है अनुच्छेद 332, ऑप्शन बी है अनुच्छेद 331, ऑप्शन सी है अनुच्छेद 330 और ऑप्शन डी है अनुच्छेद 333। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अनुच्छेद 333। अगला प्रश्न है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? तो हमारे पास पहला ऑप्शन है राष्ट्रपति, ऑप्शन बी है प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी है लोकसभा और ऑप्शन डी है राज्यसभा। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी है कौन? मंत्रिपरिषद। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद के कामकाज में शून्यकाल का अर्थ है। तो हमारे पास पहला ऑप्शन है प्रश्नकाल से पहले का समय, ऑप्शन बी है सत्र का पहला घंटा, ऑप्शन सी है प्रश्नकाल और अगली कार्यसूची के बीच का समय और ऑप्शन डी है जब विशेषाधिकार प्रस्ताव स्वीकार कर लिया जाए। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि प्रश्नकाल और अगली कार्यसूची के बीच का समय। बता दें कि शून्यकाल का जो समय सीमा होती है वो एक घंटे की होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के सत्र का अवसान करने के लिए प्राधिकृत है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है लोकसभा का अध्यक्ष, ऑप्शन बी है महान्यायवादी, ऑप्शन सी है राष्ट्रपति और ऑप्शन डी है संसदीय कार्य मंत्री। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, पी I L है, तो पहला ऑप्शन है public interest litigation, option B है public inquiry litigation, option C है पब्लिक इन्वेस्टमेंट लिटिगेशन या फिर ऑप्शन डी है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट लिटिगेशन। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, यानी कि पीआईएल। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अंतिम व्याख्याता है। तो हमारे पास ऑप्शन ए है राष्ट्रीय केंद्रीय मंत्रिमंडल, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति, ऑप्शन सी है उच्च न्यायालय और ऑप्शन डी है सर्वोच्च न्यायालय। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय। अगला प्रश्न है, चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया गया? तो हमारे पास ऑप्शन ए है अनुच्छेद 355, अनुच्छेद दो सौ छप्पन, अनुच्छेद 324 और अनुच्छेद 320। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अनुच्छेद 324। अगला प्रश्न है, सरकारिया आयोग की सिफारिशों का संबंध है। ऑप्शन ए है राजस्व वितरण से, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति की शक्तियों एवं कार्य से, ऑप्शन सी है संसद की सदस्यता से और ऑप्शन डी है राज्य और राज्यों के पारस्परिक संबंधों से। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि केंद्र और राज्यों के पारस्परिक संबंधों से। बता दें कि यह कई परीक्षाओं में पूछा गया है, तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 से घटाकर चौबीस, इक्कीस से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो हमारे पास ऑप्शन ए है इकसठवें संवैधानिक संशोधन, चौंसठवें संशोधन, तिरसठवें संशोधन या फिर साठवें संशोधन। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि साठ, इक्यासठ, इकसठवें संशोधन में मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 संबंधित है। तो हमारे पास ऑप्शन ए है जम्मू और कश्मीर से, ऑप्शन बी है सिक्किम राज्य से, ऑप्शन सी है नागालैंड राज्य से और ऑप्शन डी है मणिपुर राज्य से। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन ए यानी कि जम्मू और कश्मीर से। बता दें कि वर्तमान में इस अनुच्छेद को निरस्त कर दिया गया है। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसे नहीं है? सॉरी, भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने का आधार निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन ए है युद्ध, ऑप्शन बी है बाह्य आक्रमण, ऑप्शन सी है आंतरिक शांति को खतरा और ऑप्शन डी है सशस्त्र विद्रोह। तो इसका सही उत्तर रहेगा आंतरिक शांति को खतरा। ऑप्शन अगला प्रश्न है, पंचायती राज विषय है। ऑप्शन ए है समवर्ती सूची का, ऑप्शन बी है केंद्र सूची का, ऑप्शन सी है राज्य सूची का और ऑप्शन डी है शेषाधिकारों की सूची का। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि राज्य सूची का। अगला प्रश्न है, पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था की संस्तुति प्रारंभ में किस समिति द्वारा की गई? तो हमारे पास पहला ऑप्शन है बलवंत राय मेहता समिति, ऑप्शन बी है अशोक मेहता समिति, ऑप्शन सी है एम एल एम सिंघवी समिति और ऑप्शन डी है जी बी के राव समिति। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बलवंत राय मेहता समिति ने सर्वप्रथम पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था की संस्तुति की थी। अगला प्रश्न और अंतिम प्रश्न है, विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर निम्नलिखित में से किसने प्रतिबंध लगाया है? तो हमारे पास ऑप्शन ए है संविधान का बावनवा संशोधन, जनता के प्रतिनिधित्व का कानून, या फिर संविधान का बयालीसवां संशोधन, और ऑप्शन डी है संविधान का चौवालीसवां संशोधन। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, संविधान का बावनवा संशोधन कानून, जो कि विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर प्रतिबंध लगाता है। Thank you.